नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों, इस साल का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है कोरोना वायरस और corona virus related most important thirty question को हम सॉल्व करने वाले हैं। ये थर्टी क्वेश्चन काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इनको हम बिल्कुल डिटेल के साथ हल करेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए फाइव टी प्लान लॉन्च किया है? तो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में लाया हूँ, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो अपना आंसर भी लगा सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो देखिए, कोरोना वायरस से निपटने के लिए फाइव टी प्लान लॉन्च किया है दिल्ली राज्य सरकार ने, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दक्षिण कोरिया की तर्ज पर ये फाइव टी जो प्लान है ये लॉन्च किया है। ठीक है, ये फाइव टी प्लान जो है इसमें फर्स्ट टी का मतलब होता है टेस्टिंग, यानी कि दिल्ली में जितने भी हॉट स्पॉट वाले एरिया हैं जैसे निज़ामुद्दीन है, ठीक है, इन एरिया में एक लाख से ज़्यादा लोगों की टेस्टिंग की जाएगी। दूसरे टी का मतलब होता है ट्रेसिंग, फिर ऐसे लोगों को ट्रेस किया जाएगा जो कोरोना संक्रमित लोगों के संपर्क में आए थे। ठीक है, तीसरे टी का मतलब होता है ट्रीटमेंट, फिर उन लोगों का ट्रीटमेंट किया जाएगा। और चौथे टी का मतलब होता है टीम वर्क, ठीक है, यानी कि टीम वर्क बनाकर कार्य किया जाएगा जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। और पांचवें टी का मतलब होता है ट्रैकिंग, यानी कि ऐसे लोग जो क्वारंटीन रखे गए हैं उनकी ट्रैकिंग की जाएगी ताकि वो लोग यहाँ वहाँ जाकर अन्य लोगों को संक्रमित ना करें। ठीक है, तो ये फाइव टी प्लान जो है काफ़ी अच्छा प्लान है और ये दिल्ली सरकार ने लॉन्च किया है, तो आप इसको याद रखेंगे। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के चिड़ियाघर में पहली बाघिन Covid19 यानी कि कोरोना वायरस पॉजिटिव पाई गई है? तो पहली बाघिन कोरोना, कोरोना पॉजिटिव पाई गई है किस देश की है? अमेरिका की है। ठीक है, अमेरिका के न्यूयॉर्क सिटी में एक जू है, एक चिड़ियाघर है, उसका नाम है ब्रॉन्क्स जू। ठीक है, और यहाँ पर ये बाघिन जो है कोरोना संक्रमित पाई गई है और दुनिया का पहला ऐसा मामला सामने आया है जहाँ पर बाघिन को कोरोना संक्रमण हुआ है। ठीक है, इस संक्रमित बाघिन का नाम क्या है? तो इस बाघिन का नाम है नादिया। ठीक है, तो इस बाघिन का नाम भी आपको याद रखना है। नंबर थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने रेडियो स्कूल शुरू किए हैं? तो रेडियो स्कूल शुरू किए हैं मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने। ठीक है, मध्य प्रदेश ने आकाशवाणी के साथ मिलकर ये रेडियो स्कूल शुरू किए हैं। इसमें शिक्षा के कार्यक्रम प्रसारित किए जाएंगे ताकि लॉकडाउन के दौरान स्टूडेंट को शिक्षा का लाभ मिल सके। नंबर चार क्वेश्चन है, पीएम केयर फंड में दान की गई राशि को एकत्रित करने के लिए केंद्र सरकार ने किस बैंक को नामांकित किया है? तो पीएम केयर फंड में जो राशि दान दी गई है उसको एकत्रित करने के लिए अभी केंद्र सरकार ने इंडियन ओवरसीज बैंक को नामांकित किया है, यानी कि डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब जो है इंडियन ओवरसीज बैंक को नामांकित किया गया है, नॉमिनेट किया गया है। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सैंतीस में। हेडक्वार्टर कहाँ पर इसका? तो हेडक्वार्टर है चेन्नई में। और वर्तमान में इसके सीईओ कौन है? तो वर्तमान में इसके सीईओ हैं श्री करण शेखर। कौन है? श्री करण शेखर जो है वर्तमान में इंडियन ओवरसीज बैंक के सीईओ हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर पाँच क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में विकसित स्वदेशी Covid19 टेस्ट किट का क्या नाम रखा गया है? तो ये भारत में विकसित है, स्वदेशी किट है इस और इसका नाम रखा गया है पैथोडिटेक्ट। क्या नाम रखा गया है? पैथोडिटेक्ट इसका नाम रखा गया है। इस किट को पुणे में विकसित किया गया और इसको पुणे की माई लैब डिस्कवरी नाम की टीम ने विकसित किया है। किसने किया है? पुणे की माई लैब डिस्कवरी नाम की टीम ने इसको विकसित किया है। इसका नाम रखा गया है पैथोडिटेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर छः क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्पेशल खादी मास्क बनाने की घोषणा की है? तो स्पेशल खादी मास्क बनाने की घोषणा की है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने, ठीक है। ये स्पेशली खादी मास्क तीन लेयर के होंगे और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घोषणा की है कि लॉकडाउन खत्म होने के बाद भी बिना मास्क के घर से निकलने की परमिशन नहीं है। अब ये घोषणा किसने की है? उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने की है। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ, ठीक है। और लखनऊ से एक क्वेश्चन बनता है कि लखनऊ किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो लखनऊ जो है ये गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। और वर्तमान में यूपी के गवर्नर कौन है? तो आनंदीबेन पटेल जो है वर्तमान में यूपी के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर सात क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में Covid19 की वजह से बिना किसी छूट के कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो बिना किसी छूट के, ठीक है, याद रखना, बिना किसी छूट के कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य बना है पंजाब, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन सी हो जाएगा। लेकिन यदि पूछा जाए कि कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य है राजस्थान, और बिना किसी छूट के कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य पूछा जाए तो आपको पंजाब लगाना है, ठीक है। दोनों फैक्ट इंपॉर्टेंट हैं, दोनों को आप याद रखेंगे। और जितने भी मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ कि सारे के सारे क्वेश्चन हैं इंपॉर्टेंट हैं, ये पूछे ही जाएंगे। नंबर आठ क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के कारण किस दिन देश में जनता कर्फ्यू लगाया गया? तो जनता कर्फ्यू कब लगाया गया था? 22 मार्च 2020 को, ठीक है, 22 मार्च 2020 को जनता कर्फ्यू लगाया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम की दृष्टि से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर नौ क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कोरोना वायरस के इलाज के लिए कोरोना केयर बीमा पॉलिसी लॉन्च की है? तो कोरोना केयर बीमा पॉलिसी लॉन्च की है फोन पे ने, ठीक है, यानी कि ए ऑप्शन से हो जाएगा। अब ये पॉलिसी फोन पे ने लॉन्च की है, तो फोन पे की स्थापना कब हुई थी? 2015 में फोन पे की स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर फोन पे का बेंगलुरु में है और वर्तमान में फोन पे के सीईओ हैं समीर निगम। कौन है? समीर निगम फोन पे के सीईओ हैं। नंबर दस क्वेश्चन है, सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखने पर कोरोना वायरस की संरचना किसके समान दिखाई पड़ती है? तो कोरोना वायरस की जो संरचना है ये क्राउन के समान दिखाई देती है, यानी कि बी ऑप्शन से हो जाएगा क्राउन, जिसका अर्थ होता है मुकुट या ताज। इसकी संरचना के आधार पर ही इसका नामकरण किया गया था, लेकिन डब्ल्यू एच ओ ने इसका ऑफिशियल नाम क्या रख दिया है? डब्ल्यू एच ओ ने इसका ऑफिशियल नाम रख दिया है Covid19, ठीक है, इसको भी आप याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर ग्यारह क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने active case finding campaign launch किया है? तो active case finding campaign launch किया है अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश ने, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्तियों का पता लगाने के लिए हर गांव की आशा कार्यकर्ता घर घर जाकर पता करेगी कि कोई कोरोना वायरस का एक्टिव केस तो नहीं है, और अगर है तो इसकी रिपोर्ट सरकार को दी जाएगी। ठीक है, तो एक्टिव केस फाइंडिंग कैंपेन शुरू किया है हिमाचल प्रदेश ने, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर बारह क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार Covid19 में वी आई का क्या मतलब है? तो Covid19 में जो वी आई है इसका मतलब होता है वायरस। ठीक है, यानी कि ए ऑप्शन से हो जाएगा। देखिए इसका हम पूरा नाम समझ लेते हैं Covid19 का। इसमें जो सी ओ है इसका नाम होता है कोरोना। ठीक है, इसका क्या नाम होता है? इसका नाम होता है कोरोना। और वी आई का क्या मतलब होता है? वायरस। ठीक है, और डी किसको प्रदर्शित करता है? डी प्रदर्शित करता है डिसीज को। ठीक है, डी प्रदर्शित करता है डिसीज को, यानी कि बीमारी को प्रदर्शित करता है। और यहाँ पर जो नंबर है 19, ये किसको शो करता है? तो ये ईयर 2019 को शो करता है। तो ये सभी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मोबाइल हैंड वॉश सुविधा स्टेशन स्थापित किए हैं? तो मोबाइल हैंड वॉश सुविधा स्टेशन स्थापित किए हैं आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने, यानी कि डी ऑप्शन से हो जाएगा। ये स्टेशन स्पेशली झुग्गी झोपड़ी वाले कस्बों में लगाए गए हैं ताकि लोग आसानी से अपने हैंड वॉश करते रहें और कोरोना वायरस से संक्रमित ना हो सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर चौदह क्वेश्चन है, किस संगठन के द्वारा कोरोना वायरस के प्रकोप के कारण ग्लोबल इमरजेंसी लागू की गई थी? तो ग्लोबल इमरजेंसी लागू की थी डब्ल्यू एच ओ ने, यानी कि बी ऑप्शन सी हो जाएगा डब्ल्यू एच ओ। इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में बोलते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन। इसकी स्थापना हुई थी सात अप्रैल 1948 को। कब हुई थी? सात अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। इसलिए हम प्रत्येक वर्ष सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस रूप के रूप में मनाते हैं। ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर पंद्रह क्वेश्चन है। यहाँ से हम चार पांच क्वेश्चन देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। कोरोना वायरस की वजह से जो फेमस पर्सनालिटी हैं उनका निधन हुआ है, ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछे ही जाएंगे। तो नंबर पंद्रह क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में किस देश की राजकुमारी मारिया टेरेसा का कोरोना वायरस की वजह से निधन हो गया है? तो देखिए मारिया टेरेसा जो है ये किस देश की थी? ये स्पेन देश की थी, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। और हाल ही में कोरोना वायरस की वजह से इनका निधन हो गया है। ठीक है, इनकी एज कितनी थी? तो 86 ईयर की थी ये मारिया टेरेसा, और इनको रेड प्रिंसेस के नाम से जाना जाता था। ठीक है, उनका निकनेम है रेड प्रिंसेस। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सोलह क्वेश्चन है, कोरोना वायरस से परेशान होकर किस देश के वित्त मंत्री थॉमस साइफर ने आत्महत्या कर ली है? तो कोरोना वायरस से वित्त मंत्री हैं, फाइनेंस मिनिस्टर हैं, इनका नाम है थॉमस साइफर। इन्होंने आत्महत्या कर ली है और ये जर्मनी के फाइनेंस मिनिस्टर थे, ठीक है। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये कोरोना वायरस से देश को बहुत ज़्यादा आर्थिक नुकसान हो रहा था, इस बात को लेकर ये बहुत ही ज़्यादा परेशान थे और इन्होंने आत्महत्या कर ली। यहाँ पर आप तस्वीर देख पा रहे होंगे थॉमस साइफर की। नंबर सत्रह क्वेश्चन है, पाकिस्तान के प्रसिद्ध खिलाड़ी आजम खान का हाल ही में कोरोना वायरस की वजह से निधन हो गया है, यह किस खेल से संबंधित थे? तो ये पाकिस्तानी खिलाड़ी थे। यहाँ पर आप तस्वीर देख पा रहे होंगे, इनका नाम था आजम खान और ये पाकिस्तान के पूर्व स्क्वैश के खिलाड़ी थे। यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इन्होंने लगातार चार बार ब्रिटिश ओपन खिताब भी जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर अठारह क्वेश्चन है, हाल ही में गीता रामजी का कोरोना वायरस के कारण निधन हुआ है, वो कौन थी? तो जो गीता रामजी हैं एक फेमस वैज्ञानिक थी, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पर आप तस्वीर में देख पा रहे होंगे ये थी गीता रामजी, ठीक है, और ये भारतीय मूल की थी लेकिन दक्षिण अफ्रीका में रहती थी और ये प्रसिद्ध वायरोलॉजिस्ट यानी कि विषाणु वैज्ञानिक थी और इनका हाल ही में कोरोना वायरस की वजह से निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रसिद्ध कॉमेडियन केन सुमुरा का कोरोना वायरस की वजह से निधन हो गया है, वह किस देश के थे? तो ये कॉमेडियन थे, इनका नाम था केन सुमुरा। यहाँ पर आप तस्वीर देख पा रहे होंगे और ये अमेरिका के फेमस कॉमेडियन थे, यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर बीस क्वेश्चन है, हाल ही में फॉरेस्ट कॉम्पटन का कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया है, ये कौन थे? तो फॉरेस्ट कॉम्पटन जो हैं, यहाँ पर आप तस्वीर में देख पा रहे होंगे, ये थे फॉरेस्ट कॉम्पटन और ये जो हैं अमेरिका के फेमस अभिनेता यानी कि एक्टर थे, ठीक है, इनका नाम आपको याद रखना है, अमेरिका थे फॉरेस्ट कॉम्पटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री महमूद जिब्रील का कोरोना वायरस से निधन हो गया है? तो ये किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे आपको बताना है। तो ये जो है लीबिया देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे। यहाँ पर आप तस्वीर में देख पा रहे होंगे, ये थे महमूद जिब्रील और इनका हाल ही में कोरोना वायरस के चलते निधन हो गया है और ये लीबिया देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे। ये जो है 2011 में लीबिया देश के प्रधानमंत्री रहे थे। अब ये बात लीबिया की हुई है तो लीबिया की राजधानी क्या है? लीबिया की राजधानी है ट्रिपोली, ठीक है। लीबिया की करेंसी क्या है? लीबियन दिनार जो है लीबिया की करेंसी है। नंबर बाईस क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रह्म कंची बोतला का कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया है, वह कौन थे? तो देखिए जो ब्रह्म कंची बोतला हैं ये फेमस पत्रकार थे, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। यहाँ पर आप तस्वीर में देख पा रहे होंगे, ये थे ब्रह्म कंची बोतला, ठीक है, और इनका हाल ही में कोरोना वायरस की वजह से निधन हो गया है। ये भारतीय मूल के फेमस अमेरिकी पत्रकार थे, ठीक है, चूंकि ये भारतीय मूल के थे इसलिए क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पर तस्वीर में इनको देख पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी की टीम ने बड़ी जगहों को सैनिटाइज करने के लिए एक ड्रोन विकसित किया है? तो बड़ी जगहें जैसे रोड है, पार्क है, फुटपाथ है आदि को सैनिटाइज करने के लिए एक ड्रोन विकसित किया है।
आईआईटी गुवाहाटी ने, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सी हो जाएगा। इस ड्रोन से कम समय में और सही तरीके से बड़ी जगहों को सैनिटाइज किया जाएगा। नंबर 24 क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने देश में कोरोना वायरस के लिए किस नाम का वेंटिलेटर तैयार किया है? तो देखिए, जो देश के बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट हैं, बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन हैं, उन्होंने कुछ वेंटिलेटर बनाए हैं और उन वेंटिलेटर को अलग-अलग नाम दिए हैं, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो भारतीय रेलवे ने जो वेंटिलेटर बनाया है उसका नाम है जी वन, यानी कि डी ऑप्शन सी हो जाएगा। ये जो वेंटिलेटर है रेलवे की कपूरथला रेलवे कोच फैक्ट्री द्वारा विकसित किया गया है, ठीक है। ये काफ़ी सस्ता है, इसकी कीमत लगभग दस हज़ार रुपये है। अब बात हुई है यहाँ पर भारतीय रेलवे की, तो भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना की गई थी 1905 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है, ठीक है। अच्छा, एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो भारतीय रेलवे है उसका स्लोगन क्या है? तो भारतीय रेलवे का स्लोगन है राष्ट्र की जीवन रेखा, ठीक है। राष्ट्र की जीवन रेखा भारतीय रेलवे का स्लोगन है। वर्तमान में, वर्तमान में रेल मंत्री कौन है? तो वर्तमान में रेल मंत्री हैं पीयूष गोयल। इससे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री थे जॉन मथाई, ठीक है। तो इतने फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 25 क्वेश्चन है, हाल ही में किसने प्राणवायु नामक पोर्टेबल एवं कम लागत वाला वेंटिलेटर विकसित किया है? तो प्राणवायु नाम का जो वेंटिलेटर है ये बनाया है आईआईटी रुड़की ने। किसने बनाया है? आईआईटी रुड़की ने बनाया है प्राणवायु नाम का वेंटिलेटर, ठीक है। ये काफ़ी सस्ता है और ये कम समय में बनाया जाता है, इसलिए ये अपने चर्चा में रहा है। बहुत ही कम समय में ये बन के तैयार हो जाता है। नंबर 26 क्वेश्चन है, कोविड क्वारंटीन अलर्ट सिस्टम किसने विकसित किया है? तो देखिए, कोविड क्वारंटीन अलर्ट सिस्टम विकसित किया है सी डॉट कंपनी ने और दूरसंचार विभाग ने, दोनों ने संयुक्त रूप से जो है इसको विकसित किया है, यानी कि सी ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए, कोविड क्वारंटीन अलर्ट सिस्टम एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसके माध्यम से कोरोना संक्रमित व्यक्ति पर आसानी से निगरानी रखी जाएगी, ताकि जो संक्रमित व्यक्ति है वो यहाँ वहाँ ना जाए और जो कोरोना वायरस है उसका संक्रमण दूसरे व्यक्तियों को ना फैले, ठीक है। तो निगरानी रखी जाएगी इस एप्लीकेशन के माध्यम से। नेक्स्ट नंबर 27 क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने होम क्वारंटीन लोगों के लिए रक्षा सर्व ऐप विकसित किया है? तो ये रक्षा सर्व ऐप विकसित किया गया है छत्तीसगढ़ पुलिस के द्वारा, ठीक है, यानी कि डी ऑप्शन सी हो जाएगा। छत्तीसगढ़ पुलिस ने होम क्वारंटीन लोगों पर निगरानी रखने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया है, ठीक है। अब ये किसने विकसित किया है? छत्तीसगढ़ ने। तो छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? रायपुर। छत्तीसगढ़ के वर्तमान में सीएम कौन है? भूपेश बघेल। और प्रेजेंट टाइम में छत्तीसगढ़ के गवर्नर कौन है? अनुसुईया उइके। नंबर 28 क्वेश्चन है, हाल ही में एचसीएल टेक ने कोविड नाइन्टीन कंट्रोल सेंटर कहाँ स्थापित किया है? तो एचसीएल टेक ने कोरोना वायरस से जुड़े क्वेश्चन के आंसर देने के लिए Covid nineteen control centre Noida में स्थापित किया है। कहाँ पर किया है? नोएडा में स्थापित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नंबर उनतीस क्वेश्चन है, कोरोना वायरस का नाम किस भाषा से उत्पन्न हुआ है? ये कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है। देखिए जो कोरोना वायरस है इसका नाम उत्पन्न हुआ है लेटिन भाषा से, बी ऑप्शन से हो जाएगा। चूंकि ये चीन के वुहान शहर से फैला हुआ है, चीन के वुहान शहर से इसकी शुरुआत हुई थी, तो यहाँ पर हम चीनी भाषा लगा सकते थे, लेकिन नहीं, इसका नाम जो है ये उत्पन्न हुआ है लेटिन भाषा से। नंबर तीस क्वेश्चन है, तीस अप्रैल तक लॉकडाउन बढ़ाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो देखिए दोस्तों, केंद्र सरकार ने घोषणा की थी कि ये लॉकडाउन जो है ये चौदह अप्रैल तक रहेगा, ठीक है, लेकिन उड़ीसा ने इसको बढ़ाकर तीस अप्रैल तक कर दिया है और ऐसा करने वाला उड़ीसा देश का पहला राज्य बन गया है। किसी भी क्वेश्चन में प्रथम या पहला शब्द जुड़ जाता है तो वो क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से। इनमें से किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना की शुरुआत की है? तो आपको आपके लिए चार ऑप्शन भी दिए गए हैं, यदि आप चाहें तो इस क्वेश्चन के बारे में, इस योजना के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ अपने स्टडी व्हाट्सएप ग्रुप में इसको शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो का अपडेशन सबसे पहले आपको मिल सके, आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।